आप उस महस को और मच छेडिये। दुख है इस बात का कि बड़े पेमाने के लोग भी जान देए। उसमें महला हैं, बच्चे हैं और जाए तर वो गरीब लोग हैं जो आभाव में जीते रहे हैं। और ये कारक्यम कोई पहली बार नहीं हो रहा था। इस तरह के कारक्यम समय समय पर उत्व जगे जगे पर होती है। दुखत ये है कि ऐसी घटना हुई है जिसमें बड़े पेमाने पर लोग की जान गई है। ये पूरी तरीके से जिन्मेदारी परसासन और सरकार की रही है। परसासन की जानकारी में या उनको जानकारी में ये आना चीए था। और पूरे उत्तवदेश की लोग जानते हैं। जब कभी भी इस तरह के आयोजन होते हैं। जितने बुलाई जाते हैं उससे जादे भी लोग पहुंसते हैं कई बार आयो जख और कारकम करने वाले की जानकारी में नहीं होता है कि कितने लोग शामिल हो जाएंगे कम से कम ये जिम्यदारी परसासन को लेनी चाहिए और परसासन को हमेशा इस बात के लिए काम करना चाहिए कि जो कारकम है वो अच्छी तरह संपन्न हो जाएं सुरच्छित लोग आएं और सुरच्छित लोग चले जाएं हमें उम्वीद हैं आने वाले समय में सरकार इस बात का ध्यान रखेगी और परसासन भी इस बात का ध्यान रखेगी जिन लोगों की जान गई है वो लोटाई तो नहीं जा सकती है लेकिन सरकार उन परिवारों की मदद करे जो खायल है जो पीड़े थे उनके इलाज का इंतजाम करे और किसी पे आरोब लगाने से कोई लाब नहीं मिलेगा कर जब में लोग समा में था तो आपके कई साथियों ने सवाल किया था और उन्हें यह भी कहा कि जिस तरीके से स्योसल मीडिया पर भारती जन्ता पार्टी के लोग कुछ तस्वीरें चलवा रहे हैं भारती जन्ता पार्टी का यह काम बहुत पुराना है अभी कम हारे हैं अगली बार पूरी तरीके से हार जाएंगे तबी सुतरेंगे अगर यह हाठ्रस की जिसकले से तस्वीरे सामने आए उससे कही न कहीं स्वास्त व्योस्ता पर भी बड़ा सवाल खड़ा हुड़ा है डावा किया जारा कि अगर स्वास्त व्योस्ता बहतर होती है तो में उनको हॉस्पिचल मेंट बिन कराया जाता तो ल आउट मेंजमेंट कैसी किया जाए एमर्जनसी हो तो क्या-क्या जरूरतें पढ़ती हैं जिनकी पूरी कि जाए जरूरतों को यह आज जो आप बात कह रहे हो स्वास्त सेवाएं पूरी तरीकी से उत्तरप्रदेश की खराब हो चुकी है यह पहली घटना नहीं है समाजवा पार्टी लगातार इस बात को उठाती रही है कि उत्तरप्रदेश की स्वास्त सेवाएं बिलकुल खतम कर दी हैं जो लोग यह दावा करते थे कि नए ने मेडिकल कॉलेज बनाए हैं जो मेडिकल कॉलेज चल रहे थे और जो समाजवादी सरकार में शुरू भी हुए थे उ उस समय की पिछली सरकार ने काम शुरू किया था उसको पूरा करने काम अगर किसी ने किया था शुरू करने काम किसी ने किया था तो नेताजी उस समाजवादी पार्टी ने लेकिन आज पता करो सहरनपुर के मेडिकल कॉलेज का हल क्या है या उत्तरप्रिस के अन्ने मेडि एजन्सी हो उस समय तो किसी को इलाज मिलता ही नहीं है और इलाज ना मिलने की वज़ेसे भी बहुत सारे लोग की चार्च लिए जब स्वाज विभाग के मंत्री अपना पॉलिटिकल स्वाज कैसे बैतर उसमें लगे रहेंगे तो विभाग को देखेगा वो अपना पॉलिट च्वंती जी क्या उसमें से विवाग में से कमी कर दे रहे जिसके विवाग की टिक्नी चलिए जांच क्या चल लए आपके कैमरों ने बहुत अच्छी जांच किया मैं आपको धन्यवा देता हूं जो आपके कैमरों से तस्वीरें आई हैं अगर उसी पर सरकार कुछ नेड़ा ले ले सरकार तो हर बात च्छिपाना चाहती है आपसे बेदर कोंच जानेगा आप बीजेपी के लिए काम मत करो मेरा निवेदन है आप पत्रगार साथियों से कितनी जान गई हैं वो भी आप नहीं बता हो कि अस्वास से वाएं कैसे ठब होएं ये सरकार चाहती ध्यान हट जाए बस जो असली मुद्धा है जहां परसासम की जिम्मेदारी थी और सरकार की जिम्मेदारी थी क्या जाने आप कर गे घट ना हो गई हैं आप ने उन की जिम्मेदारी थी तो सरकार की जो जिम्मेदारी के भाग नहीं सकती सरकार देखेगे ऐस और सरकार उससे बचना चाहती हो सरकार जमिदारी से बाहना चाहती हो यह कौंस्परेसी तो है जैसे यह सवाल पूछा यह पार्ट आफ कह पूछा ता भी हमारे पत्तिकार साथी ने ये पार्ट ऑफ कॉंस्पिरेसी है और पार्ट ऑफ ये कि ध्यान हट जाए हमारा अगली जी हर बार सोपी बनती है लेकिन वो पॉलों नहीं होती बार दिने सोपी बनाई लिए जो अमार को भी हुआ था आप क्या कहें देखें सरकार को फुरसती नहीं है न मैंने आप ध्यान दिया मैंने क्या खाथ है जब इस विभाग के मंत्री कुछ पॉलिटिकल अपना स्वाज बैतर करना चाहते हैं तो विभाग को कौन ध्यान देगा वो तो चाहते हैं कि मुख्यंदी अट जाए हम बन जाएं क्यों करते हैं कि यह पीछे पीछे पड़े हुए तो उनके विभाग को कुछ बजटी नहीं दे रहे हैं यह तो सदद में भी हम नों ने कहा था अगर याद हो आपको याद है कि भूले आप जलिए धनेवाल ले आएए ख़ब